देखो समझो, पहले लेक्चर में हमने संतुलित आहार के बारे में बताया था और सेकंड लेक्चर में कार्बोहाइड्रेट के बारे में। कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, अब हम बात करते हैं कि कार्बोहाइड्रेट के प्रकार, यानी कार्बोहाइड्रेट के कितने प्रकार होते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट के मुख्यतः तीन प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। पहला है देखो पॉलीसैकेराइड, और दूसरा है डाइसैकेराइड, और तीसरा मोनोसैकेराइड। यहाँ से हेडिंग डाल लो, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट के प्रकार, कार्बोहाइड्रेट के प्रकार लिखो। कार्बोहाइड्रेट सामान्यतः, सामान्यतः तीन प्रकार का होता है। पहला लिखो पॉलीसैकेराइड, सैकेराइड, पॉलीसैकेराइड्स। समझो बच्चा, इधर सब लोग लिखा है पॉलीसैकेराइड। अच्छा, सैकेराइड किसे कहते हैं जानते हो? साइंस की लैंग्वेज में शुगर को सैकेराइड कहा जाता है। शुगर को क्या कहा जाता है? सैकेराइड कहा जाता है। अब देखो लिखा है पॉली, पॉली मीन्स होता है कई, पॉली मीन्स क्या होता है? कई, यानी जिसमें क्या हो, कई शुगर हो या कई ग्लूकोज हो, उसे हम क्या कहेंगे? पॉलीसैकेराइड कहेंगे। लिख लो परिभाषा, लिखो, लिखो ऐसे कार्बोहाइड्रेट, ऐसे कार्बोहाइड्रेट, ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिसमें कई ग्लूकोज, जिसमें कई ग्लूकोज या शर्करा यानी शुगर हो, होता है। लिख लो डायरेक्टली। फिर दूसरा लिख लो, दूसरा अब सुनो इधर, यानी जो पॉलीसैकेराइड है इसमें पॉलीसैकेराइड में कई मोनोसैकेराइड है, कई मोनोसैकेराइड की नहीं है, कई मोनोसैकेराइड से मिलकर पॉलीसैकेराइड बना है। तो यानी जिसे हम क्या कर सकते हैं, इसे हम कई मोनोसैकेराइड में तोड़ सकते हैं। किसको? पॉलीसैकेराइड को। लिखो, इसे कई मोनोसैकेराइड, इसे कई मोनोसैकेराइड में तोड़ा या ब्रैकेट में लिख लो विखंडित किया जा सकता है, विखंडित किया जा सकता है। यानी पॉलीसैकेराइड जो होते हैं उसे हम कई मोनोसैकेराइड में विखंडित कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं, अलग-अलग बांट सकते हैं। उदाहरण में लिख लो, जैसे पॉलीसैकेराइड का उदाहरण पेपर में पूछा जाता है। उदाहरण लिख लो सेलुलोज, हाँ बच्चा, सेलुलोज। अगर पेपर में पूछा जाए कि सेलुलोज जो है किस प्रकार का सैकेराइड है तो क्या बताओगे? पॉलीसैकेराइड है। क्या है? अब लिख लो यहाँ पर ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन किस प्रकार का सैकेराइड है? पॉलीसैकेराइड है। और स्टार्च, स्टार्च किस प्रकार का सैकेराइड है? तो पॉलीसैकेराइड है। यहाँ से समझो, सेलुलोज की मैं बात करूं, सेलुलोज से प्रश्न कैसे बनता है? अब सेलु-, सेलुलोज एक सैकेराइड है, क्या है? एक कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट है, ये किस प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है? तो पॉलीसैकेराइड है, ठीक है, यानी एक शुगर है। देखो समझो, जितने भी कार्बोहाइड्रेट होते हैं सब मीठे होते हैं, सब शुगर हो, होते हैं। अब सेलुलोज की मैं बात करूं तो सेलुलोज से एक प्रश्न पूछा जाता है, हाई स्कूल में भी पूछा जाता है कि पौधों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो सेलुलोज नामक पदार्थ की बनी होती है। लिख लो, यहाँ से लिख लो, पौधों की कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति सेलुलोज, सेलुलोज नामक पदार्थ की बनी होती है या से बनी होती है, बनी होती है। अब यहाँ समझो ग्लाई-, ग्लाइकोजन के बारे में। ग्लाइकोजन से प्रश्न पूछा जाता है। सुनो, अगर पेपर में पूछा जाए कि जंतुओं में भोजन किस रूप में सुरक्षित होता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में सुरक्षित होता है। किस रूप में सुरक्षित होता है? अब लिख लो, इसको भी लिख लो। जंतुओं में, जंतुओं में भोजन ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन के रूप में, के रूप में सुरक्षित होता है। यानी जंतुओं में भोजन ग्लाइकोजन के रूप में सुरक्षित होता है। पेपर में पूछा जाए कि जंतुओं में भोजन किस रूप में सुरक्षित होता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में। ग्लाइकोजन क्या है? तो एक पॉलीसेकेराइड है। अब समझो यहाँ पे स्टार्च के बारे में। अगर पेपर में पूछा जाए कि पौधों में भोजन, पौधों में भोजन, पौधों में भोजन स्टार्च लिख लो, स्टार्च के रूप में, के रूप में सुरक्षित होता है, सुरक्षित होता है। ठीक है बच्चा, इतनी बात समझ में आई। अगर पेपर में पूछा जाए कि पौधों में भोजन किस रूप में सुरक्षित होता है, तो स्टार्च के रूप में, यानी कि इसे मंड के रूप में। तो कोई दिक्कत इसमें? तो यह है पॉलीसैकेराइड। इतना नोट कर लो, फिर हम डाईसैकेराइड लिखवाएं। इतना लिख लियो ना सब लोग, हैं? कोई दिक्कत? चलो अब समझो डाईसैकेराइड के बारे में। देखो कार्बोहाइड्रेट क्षमता तीन प्रकार का होता है। पहला लिखे थे पॉलीसैकेराइड, दूसरा क्या है? डाईसैकेराइड, सैकेराइड्स। अब समझो इधर, पॉलीसैकेराइड यानी जिसमें कई सैकेराइड हो, और डाईसैकेराइड यानी कि जिसमें केवल दो सैकेराइड्स हों, यानी दो ग्लूकोज हों। लिखो, ऐसे कार्बोहाइड्रेट, ना बोलो बच्चा, ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स जिसमें, जिसमें दो ग्लूकोज, दो ग्लूकोज, ग्लूकोज सही से लिख लो, जिसमें दो ग्लूकोज होते हैं उसे डाईसैकेराइड कहा जाता है, उसे डाईसैकेराइड कहा जाता है, कहा जाता है। समझ रहे हो ना? ये ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिसमें दो ग्लूकोज होते हैं उसे डाईसैकेराइड कहा जाता है। या फिर दूसरा लिख लो, ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स, कार्बो, ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स जिसे, जिसे दो मोनोसैकेराइड, दो मोनोसैकेराइड सैकेराइड्स में हाइड्रेट किया जा सकता है, यानी तोड़ा जा सकता है, में तोड़ा जा सकता है, तोड़ा जा सकता है, डाइसैकेराइड कहलाते हैं। डाइसैकेराइड, डाइसैकेराइड्स कहलाते हैं, डाइसैकेराइड्स कहलाते हैं। अच्छा, दो मोनोसैकेराइड में तोड़ा जा सकता है, यानी कि जो डाइसैकेराइड होते हैं दो मोनोसैकेराइड में तोड़े जा सकते हैं, समझ रहे हो ना। अब जो मोनोसैकेराइड होगा उसे हम हाइड्रेट नहीं कर सकते हैं, तोड़ नहीं सकते हैं। अच्छा, ये इतना लिख लियो डाइसैकेराइड। अब इसका एग्जाम्पल लिख लो, उदाहरण माल्टोज। पूछा जाए पेपर में कि माल्टोज किस प्रकार का सैकेराइड है, तो क्या बताओगे? पॉलीसैकेराइड, डाइसैकेराइड या मोनोसैकेराइड या उपरोक्त सभी? तो डाइसैकेराइड, बहुत सही। फिर देखो माल्टोज और सुक्रोज, सुक्रोज और लिख लो लैक्टोज, लैक्टोज। हाई स्कूल वाले बच्चे वो ध्यान से समझो इसको। देखो माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज ये तीनों किस प्रकार के सैकेराइड हैं? तो किस प्रकार के सैकेराइड हैं? डाइसैकेराइड हैं, बहुत सही। अब यहाँ पे जो माल्टोज, माल्टोज किसमें पाया जाता है पूछा जाए तो गेहूं और जौ में किस प्रकार का शुगर पाया जाता है पूछा जाए पेपर में, तो माल्टोज या डाइसैकेराइड लिख लो। देखो यहाँ पे लिखा है माल्टोज, माल्टोज के बारे में लिख लो। यह तीर कमान निशान बड़ा खतरनाक बन गया था। यह गेहूं, यह गेहूं और जौ में पाया जाता है, पाया जाता है। इसे माल्ट शुगर भी कहते हैं, लिख लो। इसे माल्ट शुगर, इसे माल्ट शुगर भी कहा जाता है या कहते हैं, ठीक है बच्चा। ये किसमें पाया जाता है माल्टोज? तो गेहूं और जौ में पाया जाता है। अच्छा, सुक्रोज, सुक्रोज से पूछा जाए सुक्रोज किस प्रकार का सैकेराइड है, तो डाइसैकेराइड है। अच्छा, सुक्रोज किसमें पाया जाता है? तो यह गन्ने में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? गन्ने में पाया जाता है, लिख लो। और याद रखना कि गन्ने में पाया जाता है बच्चा, और इसीलिए सुनो इधर, इस सुक्रोज को केन शुगर, केन शुगर या शुगर केन भी कहा जाता है। अच्छा, केन शुगर कहा जाता है। पूछा जाए कि केन शुगर किस शर्करा को कहा जाता है? तो सुक्रोज को कहा जाता है। लिख लो, लिखो, यह गन्ने में पाया जाता है, यह गन्ने में पाया जाता, यह गन्ने में पाया जाता है, इसलिए इसे केन शुगर, इसलिए इसे केन शुगर या शुगर केन या शुगर केन भी कहा जाता है, भी कहा जाता है। अब पेपर में पूछा जाए बच्चा तो बता ले जाओगे ना, कोई दिक्कत। और यहाँ समझो लैक्टोज के बारे में, किसके बारे में बच्चों? लैक्टोज के बारे में कि लैक्टोज क्या होता है। तो समझो बच्चा, इधर फिर से समझ लो। लैक्टोज जो शुगर है या शर्करा है, यह दूध में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? दूध में पाया जाता है, जिसके कारण दूध क्या होता है? मीठा होता है। क्या होता है? मीठा होता है। अच्छा, दूध का रंग सफ़ेद होता है तो याद रखना कि इसमें प्रोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? प्रोटीन। अब कौन सा प्रोटीन अभी बता रहे हैं हम, ठीक है, यानी अच्छा बता दें, केसीन प्रोटीन पाया जाता है। कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? केसीन प्रोटीन पाया जाता है, जिसके कारण दूध का रंग क्या होता है? सफ़ेद होता है। याद रखना। चलो इसको लिखो पहले, लैक्टोज क्या किसमें पाया जाता है? दूध में पाया जाता है। यह दूध में पाया जाता है, जिसके कारण, जिसके कारण दूध मीठा होता है, मीठा होता है। इसको शॉर्ट वीडियो में हम पढ़ाए थे यूट्यूब पे, समझो तो बच्चा। यह दूध में पाया जाता है जिसके कारण दूध मीठा होता है, यानी दूध में बिना कुछ गुड़ या चीनी मिलाए उसको पीते हैं तो मीठा लगता है कि नहीं लगता है? लगता है। तो किसके कारण लगता है? तो उसमें क्या पाया जाता है? लैक्टोज शुगर पाया जाता है, जिसके कारण हमें क्या लगता है? मीठा लगता है। और याद रखना कि दूध में एक लिख लो, दूध में केसीन प्रोटीन पाया जाता है, दूध में केसीन प्रोटीन पाया जाता है, जिसके कारण दूध का रंग सफ़ेद होता है। लिख लेना। अच्छा, ये लैक्टोज याद रखो। मिल्क अगर पूछा जाए मिल्क शुगर किसे कहा जाता है, तो लैक्टोज को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लैक्टोज को। लिखो इसे, लिख लो इसे मिल्क शुगर, इसलिए इसे मिल्क शुगर या वैसे ही लिखो, इसे मिल्क शुगर भी कहा जाता है, भी कहा जाता है। समझ रहे हो ना बच्चा? लैक्टोज, तो इसे मिल्क शुगर भी कहा जाता है क्योंकि यह मिल्क में पाया जाता है। अच्छा, पेपर में पूछा जाए सबसे मीठा शर्करा कौन सा होता है, ऑप्शन में दे दिया जाए। हाँ बच्चा लिख गया है, अच्छी बात है, मिटाल दे रहे हैं। ए बच्चा समझो इधर, बोलो ना आप तुम लोग, अब फिर से समझो मोनोसैकेराइड, भाई ये खत्म हो जाए प्रकार, फिर हम अगले क्लास में तुम लोग को बताएंगे फैट के बारे में। किसके? अच्छा फैट के बारे में पढ़ाएं या विटामिन के बारे में पढ़ाएं पहले? फैट, फैट के बारे में पढ़ाएं? हाँ, विटामिन के बारे में थोड़ा बहुत तुम लोग को लिखवाए थे ना, vitamin A B C D ये सब रोग जो होता है। बच्चा देखो, ये बोलो ना, देखो चल रहा है, रिकॉर्ड हो रहा है, प्रीति देखो, ठीक। देखो बच्चा तीसरा समझो मोनोसैकेराइड, तीसरा क्या है? मोनोसैकेराइड्स। हाँ यही लिखवा कर हम छुट्टी कर दें बेटा, अभी होमवर्क दे देंगे तुम लोगों को कुछ, ठीक है। बस मोनोसैकेराइड्स, देखो मोनो मिस होता है एक, मोनो मिस होता है, जैसे बताए थे ना carbon monoxide, C O, carbon monoxide, monoxide मतलब केवल एक ऑक्साइड है उसमें, एक ऑक्सीजन है। इधर तुम लोग चुप हो पहले, मुंह बंद करो और टोपी कान से थोड़ा हटाए लो और आराम से समझो इधर। तो मोनोसैकेराइड यानी जिसमें केवल एक ग्लूकोज हो, लिखो नीला वाला मार्कर बच्चा, लिखो जिसमें केवल एक, जिसमें केवल एक ग्लूकोज, एक ग्लूकोज होता है उसे मोनोसैकेराइड, उसे मोनोसैकेराइड कहा जाता है या कहते हैं, लिख लो कहते हैं। इसे हाइड्रेट नहीं किया जा सकता है, यानी इसे तोड़ा नहीं जा सकता है, लिख लो इसे तोड़ा या ब्रैकेट में लिख लो विखंडित नहीं किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है। बच्चा एक ही सैकेराइड है तो उसको कहाँ से तोड़ सकते हैं, जब दो होता है तो उसको तोड़ देते हैं, ठीक है, अलग अलग। अब देखो इसका उदाहरण लिख लो, एग्जाम्पल, उदाहरण यानी कि एग्जाम्पल। ए बच्चा उदाहरण लिखो, ग्लूकोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और तीसरा है गैलेक्टोज, गैलेक्टोज। यहाँ से देखो पेपर में क्या पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। ग्लूकोज का सूत्र पूछा जाता है कि क्या होता है, तो ये तो पता ही है, अभी कार्बोहाइड्रेट में बताए थे, ठीक है। C six H twelve O six, इसे ग्रेप शुगर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? ग्रेप शुगर भी कहा जाता है। अच्छा फ्रक्टोज समझो यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट ये भी हो जाता है। हाँ फ्रक्टोज को क्या बताए थे? फ्रूट शुगर यानी कि फलों की शर्करा, लिख लो ये इंपॉर्टेंट है। इसे फ्रूट शुगर, इसे फ्रूट शुगर यानी फलों की शर्करा, यानी फलों की शर्करा कहा जाता है, कहा जाता है। और याद रखना कि जो फ्रक्टोज होता है ये सबसे मीठा शुगर होता है। पेपर में पूछा जाए कि निम्नलिखित में से सबसे मीठा शुगर कौन सा है, दे दिया जाए फ्रक्टोज, ग्लूकोज, माल्टोज, सुक्रोज, कुछ भी, तो क्या रहेगा? फ्रक्टोज। वैसे तो मीठा सब शर्कराएँ होती हैं, मीठी सब शर्कराएँ होती हैं, लेकिन जो सबसे मीठी शर्करा होती है वो क्या होती है? फ्रक्टोज। अब हम तुम लोग को फैट के बारे में लिखवाएंगे, हैं? अच्छा फैट लिखवाएं कल। अच्छा कल छुट्टी है, संडे और मंडे दोनों दिन छुट्टी है, ट्यूसडे को लिखो।